जय श्री राम भगवान। रामचरितमानस शेष भाग। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। मास प्राण पांचवा विश्राम। सुन मुनि कथा पुनीत पुरानी, जय सिया राम। जो गिरजा पति शंभु बखानी, जय सिया राम। विश्व विदित एक कैकई देसु, जय सिया राम। सत्य केतु तह बसई नरेशु, जय सिया राम। धर्म धुरंधर नीति निधाना, जय सिया राम। तेज प्रताप शील बलवाना, जय सिया राम। तेहि के भय जुगल सुत बीरा, जय सिया राम। सब गुण धाम महारन धीरा, जय सिया राम। राजधनी जो जेठ सुत आही, जय सिया राम। नाम प्रताप भानु असताही, जय सिया राम। अपर सुत ही अरिमर्दन नामा, जय सिया राम। भुजबल अतुल अचल संग्रामा, जय सिया राम। भाई ही भाई परम समिति, जय सिया राम। सकल दोष छल वर्जित प्रीति, जय सिया राम। जेठे सुत ही राजन नृप दीन्हा, जय सिया राम। हरिहित आप गवन बन कीन्हा, जय सिया राम। जब प्रताप भी भयउ नृप फिरी दोहाई देश। प्रजापाल अति वेद विधि कतहु नहीं अगलेश। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय सिया राम, करो कल्याण जय जय राम। हे मुनि, वह पवित्र और प्राचीन कथा सुनो जो शिवजी ने पार्वती से कही थी। संसार में प्रसिद्ध एक कैकई देश है। वहां सत्यकेतु नाम का राजा रहता था, राज्य करता था। वह धर्म की धुरी को धारण करने वाला, नीति की खान, तेजस्वी, प्रतापी, सुशील और बलवान था। उसके दो वीर पुत्र हुए जो सब गुणों के भंडार और बड़े ही रणधीर थे। राज्य का उत्तर उत्तराधिकारी जो बड़ा लड़का था उसका नाम प्रताप भानु था। दूसरे पुत्र का नाम अरिमर्दन था, जिसकी भुजाओं में अपार बल था और जो युद्ध में पर्वत के समान अटल रहता था। भाई भाई में बड़ा मेल और सब प्रकार के दोषों और छलों से रहित सच्ची प्रीति थी। राजा ने जेठे पुत्र को राज्य दे दिया और आप भगवान के भजन के लिए वन को चल दिया। जब प्रताप भानु राजा हुआ, देश में उसकी दुहाई फिर गई। वह वेद में बताई हुई विधि के अनुसार उत्तम रीति से प्रजा का पालन करने लगा। उसके राज्य में पाप का कहीं लेश भी नहीं था। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजर बिहारी। नृप हित कारक सचिव सियाना, जय सिया राम। धर्म रुचि शुक्र समाना, जय सिया राम। सचिव सियान बंधु बलवीरा, जय सिया राम। आपु प्रताप पुंज रणधीरा, जय सिया राम। सेन संग चतुरंग अपारा, जय सिया राम। अमित सुभट सब समर जुझारा, जय सिया राम। सेन बिलो की राउ हरशाना, जय सिया राम। अरु बाजे गह गहे निशाना, जय सिया राम। विजय हेतु कट कई बनाई, जय सिया राम। सुदिन सादिन रिप चले उपजाई, जय सिया राम। जह तह परी अनेक लड़ाई, जय सिया राम। जीते सकल भूप बरियाई, जय सिया राम। सप्त दीप भुज बल बस कीन है, जय सिया राम। लै लै दंड छाड़ी नृप दीन है, जय सिया राम। सकल अवनी मंडल तेह काला, जय सिया राम। एक प्रताप भानु मही पाला, जय सिया राम। राजा का हित करने वाला और शुक्राचार्य के समान बुद्धिमान धर्मरुचि नामक उसका मंत्री था। इस प्रकार बुद्धिमान मंत्री और बलवान तथा वीर भाई के साथ ही स्वयं राजा भी बड़ा प्रतापी और रणधीर था। साथ में अपार चतुरंगनी सेना थी, जिसमें असंख्य योद्धा थे, जो सब के सब रण में जूझ मरने वाले थे। अपनी सेना को देखकर राजा बहुत प्रसन्न हुआ और घमाघम नगाड़े बजने लगे। दिग्विजय के लिए सेना सजाकर वह राजा शुभ दिन मुहूर्त साध कर और डंका बजाकर चला। जहां तहां बहुत सी लड़ाइयां हुई, उसने सब राजाओं को बलपूर्वक जीत लिया। अपनी भुजा के बल से उसने सातों द्वीपों भूमि खंडों को वश में कर लिया और राजाओं से दंड लेकर उन्हें छोड़ दिया। संपूर्ण पृथ्वी मंडल का उसमें प्रताप भानु ही एकमात्र चक्रवर्ती राजा था। संसार भर को अपनी भुजाओं के बल से वश में करके राजा ने अपने नगर में प्रवेश किया। राजा अर्थ, धर्म और काम आदि के सुखों का समय अनुसार सेवन करता था। भूप प्रताप भानु बल पाई, जय सिया राम। काम धनु भय भूमि सुहाई, जय सिया राम। सब दुख वर्जित प्रजा सुखारी, जय सिया राम। धर्मशील सुंदर नर नारी, जय सिया राम। राजा प्रताप भानु का बल पाकर भूमि सुंदर कामधेनु मन चाही वस्तु देने वाली हो गई। उनके राज्य में सब प्रजा सब प्रकार से दुखों से रहित और सुखी थी और सभी स्त्री पुरुष सुंदर और धर्मात्मा थे। सचिव धर्म रुचि हरिपद प्रीति, जय सिया राम। नृप हित हेतु सिखव नित नीति, जय सिया राम। गुरु सुर संत पितर मही देवा, जय सिया राम। करई सदा नृप सब कै सेवा, जय सिया राम। भूप धर्म जय वेद बखाने, जय सिया राम। सकल करई सादर सुख माने, जय सिया राम। दिन प्रतिदे विविध विधि दाना, जय सिया राम। सुनई शास्त्र बर वेद पुराना, जय सिया राम।
नाना बापी कूप तड़ागा जय सिया राम, सुमन वाटिका सुंदर बागा जय सिया राम। विप्र भवन सुर भवन सुहाए जय सिया राम, सब तीर्थन विचित्र बनाए जय सिया राम। जह लगी लगे प्राण श्रुति एक एक सब जाग। बार बार सहस्र सहस्र नृप किए सहित अनुराग। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय सिया राम, करो कल्याण जय जय राम। धर्मरुचि मंत्री का हरि के चरणों में प्रेम था। वह राजा के हित के लिए सदा उसको नीति सिखाया करता था। राजा गुरु, देवता, संत, पितर और ब्राह्मण इन सब की सदा सेवा करता था। वेदों में राजाओं के जो धर्म बताए गए हैं, राजा सदा आदर पूर्वक और सुख मानकर उन सब का पालन करता था। प्रतिदिन अनेक प्रकार के दान देता और उत्तम शास्त्र, वेद और पुराण सुनता था। उसने बहुत सी बावलियां, कुएं, तालाब, फुलवाड़ियां, सुंदर बगीचे, ब्राह्मणों के लिए घर और देवताओं के सुंदर विचित्र मंदिर सब तीर्थों में बनवाए। वेद और पुराणों में जितने प्रकार के यज्ञ कहे गए हैं, राजा ने एक एक करके उन सब यज्ञों को प्रेम सहित हजार हजार बार किया। हद न कछु फल अनुसंधाना जय सिया राम, भूव विवेकी परम सुजाना जय सिया राम, करई जे धर्म कर्म मन बानी जय सिया राम, वासुदेव अर्पित नृप ज्ञानी जय सिया राम। चढ़ी बज चढ़ी बर बाजी बार एक राजा जय सिया राम, मरिगिया कर सभी सजी समाजा जय सिया राम, विंध्याचल गंभीर बन गए जय सिया राम, मृग पुनीत बहु मारत भयु जय सिया राम। राजा के हृदय में किसी फल की टोह कामना न थी। राजा बड़ा ही बुद्धिमान और ज्ञानी था। वह ज्ञानी राजा कर्म, मन और वाणी से जो कुछ भी धर्म करता था सब भगवान वासुदेव के अर्पित करता था। एक बार वह राजा एक अच्छे घोड़े पर सवार होकर शिकार का सब सामान सजाकर विंध्याचल के घने जंगल में गया और वहां उसने बहुत से उत्तम उत्तम हिरन मारे। फिरत विपिन नृप दिखु दिख ब्राहु जय सिया राम, जनु बन दूरे उस सिंह गृषि राहु जय सिया राम, बड़ विधु नहीं समात मुख माही जय सिया राम, मनु क्रोध बस उगलित नाही जय सिया राम। राजा ने वन में फिरते हुए एक सुअर को देखा। दांतों के कारण वह ऐसा दिख पड़ता था मानो चंद्रमा को घसकर मुंह में पकड़कर राहु वन में आ छिपा हो। चंद्रमा बड़े होने से उसके समूह में समाता नहीं है और मानो क्रोधवश वह भी उसे उगलता नहीं है। कोल कराल दसन छवि गाई जय सिया राम, तनु विशाल पीवर अधिकाई जय सिया राम, घुर घुरात है आरों पाए जय सिया राम, चकित विलोकत कान उठाए जय सिया राम।
वह तो सुअर के भयानक दांतों की शोभा कही गई। इधर उसका शरीर भी बहुत विशाल और मोटा था। घोड़े की आहट पाकर वह गुरगुराता हुआ कान उठाए चौकन्ना होकर देख रहा था। नील महीधर शिखर सम, देखी विशाल बराहु। चपरी चले है सुटुकी नृप हाँ कि न हो निबाहु। सियावर राम, जय जय राम, मेरे प्रभु राम, जय सिया राम, करो कल्याण, जय जय राम। नील पर्वत के समान विशाल शरीर वाले उस सुअर को देखकर राजा घोड़े को चाबुक लगाकर तेज़ी से चला और उसने सुअर को ललकारा कि अब तेरा बचाव नहीं हो सकता। आवत देखी अधिक रो बाजी जय सिया राम, चले बराह मरुत गति भाजी जय सिया राम। तुरत कीन दीप सर संधाना जय सिया राम, मही मिली गयो बिलोकत बाना जय सिया राम। अधिक शब्द करते हुए घोड़े को अपनी तरफ़ आता देखकर सुअर पवन वेग से भाग चला। राजा ने तुरंत ही बाण को धनुष पर चढ़ाया। सुअर बाण को देखते ही धरती में दुबक गया। मंगल भावन मंगल हारी, द्रवहु सो दशरथ अजर बिहारी। जय श्री राम भगवान की। मेरी आपसे हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि आपके घर में जो बीमार हो, लाचार हो, चल फिर ना सकते हो, आप उन्हें ज़रूर भगवत गीता जी का, रामायण का और सुंदरकांड का पाठ सुनाएँ ताकि वो लाभ प्राप्त करें। आप अपने बच्चों को भी भगवत गीता जी का पाठ सुनने के लिए प्रेरित करें और पढ़ने के लिए प्रेरित करें ताकि वो सदमार्ग पर चलें और भगवान उनकी सदा रक्षा करें। जय हो श्री राम भगवान। विश्व के कल्याण के लिए, जगत के कल्याण के लिए मैंने यह पाठ आपको सुनाया है। मैं आशा करती हूँ आप सभी इसका लाभ उठाएँगे। जय हो श्री राम भगवान।